वेल्कम टू माइ यूट्यूब चैनल आज हम क्लास 10 मैट्स की एंसी आटी की वूक में से यूनिट 5 जो की एपी सिरिस है उसकी एक इंपॉर्टन एक जैम्पल है इसको ध्यान से देखना इसमें कैसे करना है एक इसमें पूरा चैप्टर बहुत इंपॉर्टन इसके सारे जो मैंने आपको प्रोवाइड करवाई है उसी में से एक इक्जैंपल 3 है चलिए हम इसको देख लेते हैं एक्जैंपल 3 में हमें गिवन क्या है फाइंड दा 10 टर्म ओफ दी एपी दिस हमें ये एपी सिरिस गिवन है हमें 10 टर्म फाइंड आट करिए चलिए हम इसका क्या जाएगी 2 then d d is equal to d is the difference between these two terms और ये always equal होता है एपी सिरिस में ओके तो d की value हमने देखनी है 7 minus 2 that will be 5 sorry that is 5 then हमने देखना है हमें find out क्या करना है हमने find out करना है 10th term तो nth term जो होती है nth term of a p is a n is equal to a plus n minus 1t friendship बहुत ही important है ये equation ये जो formula है आपको हमेशा याद रखना है जो a n find out करने का means आपको a p series में कोई भी question करना है तो आपको इस formula की जरूरत पढ़ने वाली है इसको अच्छी तरह से learn कर लेजिए ये कैसे derive हुआ कैसे आया कहां से आया इसकी मैंने proper explained video बनाई हुई है वो उसक यहाँ पर जरूरत नहीं है यहाँ पर आपको सिर्फ formula apply करना है आप देखिए यह formula को आपने हमिशा याद रखना है चलिए हम इसमें values apply करते है a n हमें find out करना है a 10 हम a 10 लिख लेते है a a की value हमर पस कितनी है 2 प्लस यहाँ पर n की जगा पर हमर पस आजगा 10-1 d की value यहाँ प 5 that is 2 प्लस 45 that is 47 that means 8 10 हमर पस कितना आ गया 47 बहुत easy question है friends I hope आपको यह समझ आ गया है अगर आपको यह समझ आया है मेरी वीडियो मेरे सपढ़ाया हूँ आपको समझ आ रहा है तो please मेरी वीडियो को like कीजिए share कीजिए और ऐसी बहुत सारी वीडियो मैं आपके लिए लेके पूलिए thank you and have a nice day